पॉराणिक कथा के अनुसार एक गाउं में एक गरीब ब्राह्मन रहता था वो नियमित रूप से जगत के पालनहार भगवान विश्णु की अराधना करता था उसकी पूजा भक्ती से प्रसंद होकर उसे भगवान श्री विश्णु ने दर्शन दिये और ब्राह्मन से कोई वर मांने के लिए कहा तब ब्राह्मन ने लक्ष्मी जी का निवास अपने घर में होने की इच्छा जाहिर की तब ये सुनकर भगवान विश्णु जी ने अपने घर आने का आमंतरण देना और वही इंस्त्रीही दवी लक्ष्मी है विश्णु जी ने ब्राह्मन से कहा कि जब धन की देवी मा लक्ष्मी तमारे घर पधारेंगी तो तुम्हारा घर धन और धान्यसे भर जाएगा ये कह कर शृष्णु जी चले गई अगली दिन वो सुबा ही मंदिर के सामने बैठ गया लक्षमी जी उपले थापने के लिए आई तो ब्राहमन ने उनसे अपने घर आने का निवे दन किया ब्राहमन की बात सुनकर लक्षमी जी समझ गई कि ये सब विश्णुजी के कहने से हुआ है लक्ष्मी ज्वी ने ब्रामन से कहा कि मैं चलूंगी तुम्हारे घर लेकिन उससे पहले तुम्हें महा लक्ष्मी का वरत करना होगा सोला दिनों तक वरत करने और सोलवे दिन रात्रे को चंद्रमा को अर्ध देने से तुम्हारा मनोरत पूरा होगा रामण ने देवी लक्ष्मी के कहे अनुसार व्रत और पूजन किया और देवी को उत्तरदिशा की और मुख करके पुकारा इसके बाद देवी लक्ष्मी ने अपना वचन फून किया मान्यता है कि उसी दिन से इस व्रत की परंपरा शुरू हुई थी और जो भक्त पूरी श्रधा के साथ ये व्रत करता है उसे अपार धन की प्राप्ती होती है माहा लक्ष्मी व्रत से जुड़ी एक और कथा प्रचलित है जो इस प्रकार है दूसरी पौराने कथा के अनुसार महा भारत काल के दौरान एक बार महर्शी वेदव्यास श्री ने हस्तिनापुर का भ्रमन किया महराजा धृतराष्ट ने उन्हें अपने ताज महल में पधारने का आमंतरन दिया माता गांधारी और माता कुंती ने मुनी वेदव्यास से हाथ जोड़ कर प्रश्ण किया कि हे महा मुनी आप से हमारी प्रातना है कि हमें कोई ऐसा सरल व्रत वपूजन बताएं जिससे हमारा राज्य लक्षमी सुख संपती वपरिवार सुखी रहे ये सुनकर वेदव्यास जी ने कहा कि यदि आप अपने राज्य में सुख सम्रदी चाते हैं तो प्रतिवर्श अश्विनी कृष्ण अश्टमी को विदिवदश्री महालक्षमी का वरत करें तब रानी ने कहा कि हे महामुनी इस वरत की विदि हमें विस्तार पूर्वक बताने की कृपा करें तब व्यास जी बोले कि हे देवी ये वरत भात्र पदशुक्ल पक्ष की अश्टमी से प्रारंब किया जाता है इस दिन नस्नान करके सोला धागों का सूथ बनाएं उसमें सोला गाठ लगाएं और हल्दी से उसे पीला करें प्रति दिन सोला दूब और सोला गेहुं के डोरों को चड़ाएं और सोला दिन तक उपवास रखकर मिट्टी के हादी पर श्री महालक्ष्मी जी की प्रतिमा इस्थापित कर विधी पूर्वक पूजन करें और संध्या के समय चंद्रमा को अर्ध दें रिशी वेदव्या श्री की बात सुनकर कुंती और गांधारी दोनों ने महालक्ष्मी व्रत करने का संकल्प लिया रानी गांधारी ने अपने ताज महल के आंगन में सो पुत्रों की मदद से विशाल का एक गज का निर्मान करवाया अड़नगर की सभी इस्तरियों को पूजन के लिए आमंत्रित किया परन्तु रानी कुंती को निमंत्रन नहीं भेज़ा जब सभी महिलाएं गांधारी के राजमहल पूजन के लिए जाने लगी तो कुंती उदास हो गई माता को दुखी देखकर पांचो पांडवों ने पूछा कि माता आप उदास क्यूं है तब कुंती ने सारी बात बता दी इस पर अरजुन ने कहा कि माता आप महालक्षमी पूजन की तैयारी कीजिए मैं आपके लिए हाती लेकर आता हूँ ऐसा कहकर अरजुन इंद्र के पास गए और इंद्र लोग से अपनी माता के लिए एरावत हाती लेकर आए जब नगर की महिलाओं को पता चला कि रानी कुंती के महल में स्वर्ग से इंद्र का एरावत हाती पूजा आजाएगा तो सभी महिलाएं अपनी अपनी थालियां लेकर कुंती के महल की ओड़ जाने लगी देखते ही देखते कुंती का सारा महल ठसा ठस भर गया जब स्वर्ग से एरावत हाती उतरने लगा तो उसके आबुशनों की ध्वनी गुंजने लगी एरावत हाथी के दर्शन होते ही जेजेकार के नारे लगने लगे सैनकाल के समय इंद्र का भेजा हुआ हाथी माता कुंती के भवन में उतराया तब सभी विवाहित महिलाओं ने विधी विधान से महालक्ष्मी का पूचन किया पौराणिक मान्यता है कि इस वरत की कथा को सोला बोल की कथा का नाम दिया गया है तो इस प्रकार जो भी इस वरत को करता है उसे धन का अभाव कभी नहीं रहता कुंडली टीवी डेक्स से तान्या की रिपूर्ट जरूर बताएं धन्यवाद